हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खुश होंगे। काम करते रहिए, आप काम करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। कोई भी प्रॉब्लम है मुझे बताइए, मैं आपके सामने खड़ा हूँ और आपको मैथमेटिक्स में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा, ये मेरा आपसे वादा है। आप बताओ, मैं उसका समाधान आपके पास भेजूंगा। अब आज हम एक नई एक्सरसाइज कर रहे हैं, 1.2 क्लास सेवन्थ। देखिए, ऐसा पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका, यहाँ जिसका के आगे ये तीन पार्ट दे दिए, योग माइनस सात है। दो संख्याएं लिखनी है आपने जिनका योग माइनस सात है। यहां देखिए माइनस तीन और यदि माइनस चार न मैं जोड़ दूं, यानी कि ये प्लस कर दूं तो क्या आएगा? यही आएगा, माइनस सात आएगा। तो ये हम दो संख्याएं ये लिख सकते हैं। पूर्णांक युग्म, युग्म का मतलब है जोड़ा, पेयर, ये पेयर है, इनका योग इतना आना चाहिए। कोई और हो सकता है, और भी हो सकता है, बताना। माइनस सात जोड़ और किसका होगा? माइनस सात जोड़ हम इसका भी ले सकते हैं, जैसे माइनस पाँच और माइनस दो, इन दोनों का अगर जोड़ करेंगे, क्योंकि एक जैसे निशान है, यही जोड़ आएगा। और भी ले सकते हैं, बहुत सारे पेयर हो सकते हैं। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए करते रहिए। दूसरा है, ऐसा युग्म लिखिए अब की बार इनकी जगह यहाँ जिनका अंतर माइनस दस हो, जोड़ नहीं अंतर है इसका, अब की बार हम अंतर है। जिस तरह से मैंने लिख दिया माइनस तेरह और यहां लिख दिया माइनस तीन, माइनस तेरह और माइनस तीन का अंतर का मतलब माइनस करना है। माइनस तेरह और माइनस तीन का अंतर, अब हमने पता है ये दो माइनस इकट्ठी होती है प्लस हो जाएंगी, और ये प्लस हुई ये माइनस, यानी कि माइनस के तेरह और प्लस के तीन, तो कितना आएगा? ये आएगा, इनका अंतर माइनस दस आएगा। कुछ और भी पेयर है, हो सकता है यहाँ एक पेयर तो ये हो गया माइनस तेरह माइनस तीन, आपने ये पेयर ऐसे लिखना है, माइनस तेरह माइनस तीन, ये पेयर है। ऊपर वाला में पेयर हमने क्या लिखा था, माइनस तीन माइनस चार, एक तो पेयर ये लिखा था, एक माइनस पाँच माइनस दो ये पेयर लिखा था, इसमें ये पेयर लिख दिया हमने।
कोई और पेयर भी लिख सकते हैं हम, और पेयर बताना, जैसे दूसरा पेयर ये हो सकता है माइनस बारह और माइनस दो हो सकता है। जब इनका अंतर लेंगे, अंतर लेंगे कैसे लेंगे, माइनस बारह में से माइनस दो को अगर लेस करेंगे, माइनस करेंगे, घटाएंगे, तो ये दोनों मिलके प्लस हो जाएंगे और इसका कितना आया फिर ये आया, यानी कि इनका अंतर कितना आया, माइनस दस आया। तो इसलिए दूसरा पेयर ये हो सकता है, तीसरा भी हो सकता है, चौथा भी हो सकता है, जितने भी आप चाहो उतने पेयर लिख सकते हो। अब ऐसा पेयर लिखो जिसका योग जीरो है। योग जीरो वाला तो बिल्कुल आसान है, सात प्लस का ले लिया और सात माइनस का ले लिया, इनको जोड़ेंगे तो जीरो आ जाएगा। दो माइनस दो, इनका भी जोड़ करेंगे जीरो आ जाएगा, योग है ये। और भी कुछ लिख दो, कोई एक जितनी राशि प्लस की लो उतनी माइनस की ले लो, उनका जोड़ हमेशा जीरो होता है। एक ऐसा ऋणात्मक पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका अंतर आठ है, ऋणात्मक होने चाहिए दोनों, यानी कि यहाँ और यहाँ दोनों ऋणात्मक लिखने हैं और उनका अंतर जो है ना ये माइनस, अंतर का मतलब माइनस। इसमें से अगर ये घटाएं तो क्या बचना चाहिए, आठ बचना चाहिए। अगर मैं यहाँ लिख दूं माइनस का पाँच लिख दिया और यहाँ लिख दिया मैंने माइनस का तेरह लिख दिया, दोनों माइनस हो गए, दोनों ऋणात्मक है। जब इसमें से इसको माइनस घटाएंगे तो ये माइनस और ये माइनस, यहाँ देखिए माइनस पाँच और ये प्लस हो जाएगी, माइनस माइनस। अब इसका कितना जोड़ आएगा, आठ आएगा, ये आना चाहिए। ये जोड़ नहीं है, अंतर है। अंतर कहाँ हुआ, इस माइनस के कारण अंतर है, इसलिए प्लस होती है। कुछ और भी लिख सकते हैं, एक पेयर तो हमारा ये हो गया माइनस पाँच और माइनस तेरह। दूसरा पेयर भी बना सकते हैं, इस माइनस पाँच की जगह मैंने कर दिया माइनस दो, इसको तीन कम कर दिया माइनस दो। अब ये माइनस तेरह था, अब यहाँ कितना कर दूं मैं माइनस ए, ताकि इनका जोड़ यही आएगा, दस कर दिया। पाँच और तेरह का अगर निशान को हटा के देखो, पाँच और तेरह का अंतर कितना, आठ है, दो और दस का कितना, वो भी आठ है, तो दोनों माइनस हैं। कुछ और भी लगा सकते हैं हम, जब भी जितने चाहो उतने पेड़ हम बना सकते हैं। सेकंड है एक ऋणात्मक पूर्णांक, यानी कि ऋणात्मक पूर्णांक और एक धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए और उनका योग आना चाहिए माइनस पाँच, यानी कि यहाँ देखिए इनका योग है, अब की बार प्लस होगा इनके बीच में, जब की बार माइनस था, माइनस पाँच आना चाहिए ये। अब इसमें क्या लिखे, इसमें क्या लिखे, ताकि इन दोनों का जोड़ माइनस पाँच हो, लेकिन एक ऋणात्मक होना चाहिए, एक धनात्मक। यहाँ एक ऋणात्मक लिख दिया तो यहाँ धनात्मक लिखो। जिस तरह से मैंने लिख दिया माइनस आठ लिख दिया, ये तो ऋणात्मक हो गया और ये धनात्मक हो गया। इन दोनों का जब जोड़ेंगे तो माइनस पाँच आ जाएगा। तो एक माइनस आठ है और एक तीन है। दूसरा अगर पेयर बनाना है, इस माइनस आठ की जगह मान लिया मैंने लिख दिया माइनस सात, तो ये कितना हो जाएगा, आपको पता होना चाहिए, ये माइनस सात हो गया तो ये कितना हो जाएगा, दो। और भी हम बना सकते हैं। एक ऋणात्मक है और एक धनात्मक है और इनका अंतर माइनस तीन है, यानी कि देखिए इस प्रकार का है, इनका अंतर आना चाहिए माइनस तीन। एक में हमने माइनस ऋणात्मक लेना है, एक में प्लस लेना है, और इनका अंतर का मतलब यहाँ माइनस आएगी। जिस तरह से मैंने मान लिया ये ऋणात्मक तो ये है माइनस एक और धनात्मक दो है, अब ये माइनस एक और यू भी माइनस दो तो माइनस तीन हो जाएगा। और यदि दूसरा पेयर मैं बनाना चाहूँ, दूसरा पेयर बना दिया मैंने, अगर इसको माइनस दो ले लिया तो ये एक आ जाएगा और इनका अंतर आ गया माइनस तीन। तो ये दो पेयर बना लिए हमने, क्या माइनस एक और दो, दूसरा पेयर है माइनस दो और एक, ये दो पेयर आ गए हमारे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, किसी प्रश्नोत्तरी के तीन उत्तरोत्तर चक्रों में टीम ए द्वारा प्राप्त किए गए अंक माइनस चालीस दस जीरो थे और टीम बी द्वारा प्राप्त अंक दस जीरो माइनस चालीस थे। किस टीम ने अधिक अंक प्राप्त किए? क्या हम कह सकते हैं कि पूर्णांकों को किसी भी क्रम में जोड़ा जा सकता है? अब यहाँ हम पहले टीम ए टीम ए के अंक अंकों का योग करेंगे। माइनस चालीस जमा दस जमा जीरो, इनका जोड़ करना है और टीम बी के अंकों का योग करना है। इसके हैं दस जमा जीरो और माइनस चालीस, योग करना है। माइनस चालीस जमा दस, जीरो तो कोई वैल्यू नहीं है, जीरो को तो जोड़ो घटाओ कोई फर्क नहीं पड़ता। तो माइनस चालीस और दस का जोड़ कितना आएगा? माइनस तीस, ना के पचास। और दस का और माइनस चालीस का कितना आएगा? ये भी माइनस तीस। क्या हम कह सकते हैं कि पूर्णांकों को किसी भी क्रम में जोड़ा जा सकता है? इसका क्रम ये था, इसका क्रम बदल दिया, यानी कि दस पहले आ गया, चालीस बाद में आ गया, जीरो बीच में आ गया। क्या आगे पीछे क्रम बदलने से क्या हम पूर्णांकों का योग कर सकते हैं? यस, कर सकते हैं। हाँ, किसी भी क्रम में पूर्णांकों को जोड़ा जा सकता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये है हमारा थर्ड क्वेश्चन। एक चीज और मैं जोड़ता हूं, जिस तरह से माइनस चालीस है, कई बार इसको ऐसे लिखा जाता है प्लस दस प्लस जीरो, तो इसमें क्या है, जहां माइनस होगा उसका हम ब्रैकेट लगा देते हैं ताकि बच्चे कंफ्यूज ना हो। तो इसका जोड़ वही माइनस तीस आएगा। बस इस ब्रैकेट का आपने ये समझना है कि ये माइनस और चालीस दोनों अलग नहीं है, एक ही क्वांटिटी है। क्वेश्चन नंबर फोर है ये, निम्नलिखित कथनों को सत्य बनाने के लिए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। माइनस पाँच जमा माइनस आठ, इन दोनों को जोड़ना है, चाहे इस क्रम में जोड़ो और चाहे इस क्रम में जोड़ो, यानी कि माइनस आठ पहले ले लिया तो यहाँ खाली जगह में क्या आएगा, माइनस पाँच। किसी भी क्रम में जोड़ो इनका योग बराबर रहेगा। माइनस तिरपन जमा, यहाँ खाली स्थान है और इसका योग भी माइनस तिरपन ही आना चाहिए, तो इसमें होगा कितना जोड़े हम, जीरो जोड़ दो, क्योंकि जीरो जोड़ने से तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, वहीं आ जाएगा। सत्रह में क्या जोड़ें कि जीरो आ जाए, यहाँ देखिए सत्रह में माइनस सत्रह जोड़ेंगे तो जीरो आ जाएगा। अब ये है एक दो तीन टर्म है, ये तीन संख्याएं हैं, इधर भी तीन है, एक दो तीन।
अब इसमें ये जो बड़ी ब्रैकेट आपको दिखाई दे रही है, इसमें पहले ये दो जोड़ी हमने, तेरह और माइनस बारह, और इधर जोड़ी माइनस बारह और माइनस सात, पिछली दो, यानी कि यहाँ ये पूछा क्या आएगा, माइनस सात आएगा। पहले दो को जोड़ा, इसमें पिछली दो को जोड़ा। आप किसी भी क्रम में जोड़ सकते हैं या कैसे भी। ये कौन सा ला हमारा साहचर्य नियम, कोई सी दो इकट्ठी करके जोड़ सकते हैं हम, चाहे पहले वाली दो इकट्ठी करके जोड़ लो, चाहे लास्ट वाली दो इकट्ठी करके जोड़ लो, हमारा जोड़ समान आएगा। ये है माइनस चार प्लस, इसमें भी वही है, ये पिछली दो जोड़ दी यहाँ पहले, ये तीन संख्याएं उधर हैं, माइनस चार है, पंद्रह है, और यहाँ क्या आएगी, माइनस तीन आएगी। इसमें लास्ट वाली दो को जोड़ रखा है बड़ी ब्रैकेट के द्वारा, इसमें पहली दो को जोड़ रखा है ब्रैकेट के द्वारा, तीसरी बाद में जुड़ेंगे। तो ये हम किसी भी तरीके से इसका जोड़ कर सकते हैं और इस ला को कहते हैं, ये याद रखना है, साहचर्य नियम, साहचर्य गुणधर्म होता है ये, जिसमें हम दो को, कोई सी दो को इकट्ठे करके जोड़ सकते हैं। ये एक्सरसाइज आज हमारी 1.2 कंप्लीट हो गई है। आप सबने अच्छे तरीके से अपने सवाल करो, कोई सवाल में कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं और आप हर तरह से इसमें कामयाब होंगे, ये मैं आपके साथ खड़ा हूँ। आप निश्चिंत रहिए, आप काम करते रहिए, निश्चित रूप से आप बढ़ेंगे, सफल होंगे और कोई क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं होगा जिसका समाधान आपको ना आता। करिए काम।